सरकार द्वारा कोविड 19 के नियमों की गाइडलाइन जारी करने के बाद पुलिस और जिला प्रशासन एक्शन के मोड में आ चुके हैं और इसी के तहत उत्तराखंड के नैनीताल में पुलिस ने एक दिन में अलग-अलग थाना क्षेत्र में सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनने वाले और सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए पाँच सौ अट्ठानवे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की और साथ ही इन लोगों से करीब एक लाख रुपए का जुर्माना भी वसूला गया। और इसके अलावा आपको बता दें कि देश को कोरोना की तीसरी लहर और ओमिक्रॉन के खतरे के बीच नैनीताल पुलिस लोगों से कोविड गाइडलाइन का पालन सख्ती से करवा रही है और इसी क्रम में नैनीताल में पुलिस ने सार्वजनिक स्थानों पर मास्क न पहनने वालों के खिलाफ कार्रवाई की है और साथ ही कोविड 19 नियमों का पाठ पढ़ाते हुए लोगों का चालान करने के साथ-साथ उनको मास्क भी उपलब्ध कराए। और वहीं इसके अलावा पुलिस प्रशासन चौक चौराहों के अलावा भीड़ भाड़ जगहों पर लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने, मास्क पहनने की अपील भी कर रहा है। और एसएसपी नैनीताल पंकज भट्ट ने बताया कि शासन द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन के अनुसार पुलिस विभाग द्वारा कार्रवाई की जा रही है और साथ ही लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है, जिससे कि इस महामारी से लोगों को बचाया जा सके। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है और वहीं इसी के साथ ही राजनीतिक पार्टियों ने भी अपनी कमर कस ली है और चुनाव तारीख का ऐलान होते ही यूपी बीजेपी ने अपना चुनावी पोस्टर जारी कर दिया और पार्टी ने यह साफ कर दिया है कि बीजेपी आगामी विधानसभा चुनाव पीएम मोदी और सीएम योगी के चेहरे पर ही लड़ेगी। और इसके साथ ही इस पर भी मोहर लग गई है कि बीजेपी की ओर से मुख्यमंत्री उम्मीदवार योगी आदित्यनाथ ही होंगे। और यूपी बीजेपी की ओर से जारी चुनावी पोस्टर पर लिखा है, मोदी है तो मुमकिन है और योगी है तो यकीन है। और इससे पहले देखा जा चुका है कि यूपी में योजनाओं के शिलान्यास और लोकार्पण कार्यक्रम में पीएम मोदी और सीएम योगी साथ-साथ रहे और पीएम मोदी अक्सर सीएम योगी की तारीफ भी करते रहे। और उधर चुनावों की तारीखों के ऐलान के बाद सभी राजनीतिक दलों ने अपनी अपनी जीत का दावा किया है और बीजेपी ने पूर्ण बहुमत के साथ 300 से ज्यादा सीटें जीतने का दावा किया। और वहीं समाजवादी पार्टी ने आयोग को डिजिटल स्पेस के लिए नियम बनाने की भी मांग उठाई है और बीएसपी ने निष्पक्ष चुनाव का भरोसा जताते हुए कार्यकर्ताओं को आचार संहिता का पालन करने का निर्देश दिया है। और कांग्रेस ने इन चुनावों में कांग्रेस पार्टी नौजवानों, किसानों, महिलाओं, श्रमिकों, व्यापारियों और आमजनों के हकों की लड़ाई की बात दोहराई है।
देश में कोरोना महामारी की तीसरी लहर के बीच शनिवार को चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया और महामारी की बढ़ती रफ्तार के बीच इन राज्यों में चुनाव कराना बड़ी चुनौती है और उत्तर प्रदेश में तीन दिनों के अंदर ही मामले दुगने से ज्यादा हो गए। और बुधवार की बात की जाए तो प्रदेश में 2036 मामले सामने आए थे, जो शुक्रवार को बढ़कर 4223 हो गए हैं। और इसके अलावा बुधवार, गुरुवार को कोरोना से किसी की जान नहीं गई, जबकि शुक्रवार को एक व्यक्ति की संक्रमण के चलते मौत भी हुई है। फिलहाल राज्य में सत्रह लाख तेईस हजार केस हैं और अब तक बाईस हजार नौ सौ अट्ठारह लोगों ने कोरोना संक्रमण के चलते अपनी जान गंवाई है और अभी राज्य में बारह हजार तीन सौ सत्ताईस लोग अपना इलाज भी करा रहे हैं। और उत्तर प्रदेश, पंजाब और गोवा में शुक्रवार को कोरोना के सबसे ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए थे और वहीं उत्तराखंड और मणिपुर में इन राज्यों के मुकाबले कम संक्रमित मिले और इन राज्यों में कुल मिलाकर शुक्रवार को नौ हजार तीन सौ इक्यानवे नए सामने आए थे केस।